हरिवंश महाराज
श्री धन्य धन्य।
लाल जी पधारे हैं आपसे मिलने।
हाँ विराजमान कर। बहुत कृपा बहुत कृपा। बहुत धन्य। आसन डाला। हाँ विराजमान। एक चुनरी ला के श्री जी को महाराज जी को मिला। पिता श्री स्वस्थ है।
जी महाराज
श्री जी की प्रसादी है हमारे।
ये ये लाडली जी की प्रसाद है। धन्य धन्य धन्य। आज्ञा कीजिए, क्या सेवा करें
आप महाराज जी जो भाव आपको उचित लगे लाल जी पधारे हैं आपकी गोद में ही खेलने आए हैं।
<laughs> हाँ हमारी लाडली जो
जी।
आचार्य चरण महाप्रभु हरिवंश चंद्र जो, जो हित सजनी के रूप में है, उनसे कह रहे हैं, हित सजनी जो से लाडली जो कह रहे हैं, नंद के लाल हरियो मन मोर सखी, नंद के लाल हरियो मन मोर, हो अपने मोतिन लर पोवत काकर डारी गयो सखी भोर, नंद के लाल हरियो मन मोर। बंक बिलोकन चाल छबीली, रसिक शिरोमणि नंद किशोर, कही कैसे मन रहत श्रवण सुनी, सरस मधुर मुरली की घोर, नंद के लाल हरियो मन मोर। तो हित सजनी जो कहती है, इंदु गोविंद बदन के कारण चितवन को भय नैन चकोर जैसी हित हरिवंश, रसिक रस जुवती तू ले मिल सखी प्राण अकोर, नंद के लाल हरियो मन मोर। हित सजनी जी कहती कि सखी, नंद के लाल ने हमारे मन का अपहरण कर लिया। मैं तो मोतियों की माला पिरो रही थी। वो एक आए ऐसे छोटा सा कंकड़ ऐसे डाल, हमारी दृष्टि गई। जब जैसे किसी के चित्त का आकर्षण करना हो तो जब दृष्टि गई तो देखा बंक विलोकन। बाकी है ना नेत्र इनके, बंक तिरछी चितवन से देख रहे हैं। चाल छबीली और रसिक शिरोमणि, परम रसिक, यद्यपि रस समुद्र है, रसगन मोहन मूर्तिम है, फिर भी परम रसिक, चितवन, चाल और रस वृत्ति। फिर तो कहीं कैसे मन रहत, मेरा मन कैसे रह सकता है फिर? और ऊपर से मुरली में वो राधा नाम नाद कर रही है, अब तो सखी रहा नहीं जाता। गोविंद के मुखारबिंद के लिए हमारे नेत्र चकोर हो गए। गोविंद का मुख चंद्र देखने के लिए अब मेरे तो महाप्रभु कह रहे हैं, सखी फिर काहे विलंब करती हो? देखो ना, वो प्रेम से आपकी तरफ़ देख रहे हैं, आप हृदय से लगा लो उनको, प्राण अकोर, प्राण समर्पित करके उनको भेज। अगर लाडली जो लालजू के प्रति ऐसी, तो भगवत रसिक जी कहते हैं, राधे तू मुख चंद्र चकोरे ये नैना, अति आरती अनुरागी लंपट भूल गई गति पलहु लगना, राधे तू मुख चंद्र चकोरे ये नैना। और बरात मिलबे को निस दिन मिले ही रहत मनो कबहू मिले ना, निस दिन मिले ही रहत मनो कबहू मिले ना। भगवत रसिक रसिक की बातें ये रसिक बिना को समझ सके ना। राधे तू मुख चंद्र चकोर ये नैना। हे प्रियाजू, आपके मुख चंद्र में मेरे नेत्र चकोरवत लग गए। ये रात दिन अरबराते रहते हैं मिलवे को। ये बड़े रस लंपट नेत्र हैं। प्रियाजू, रात दिन व्याकुलता होती है मिलने की, पर रात दिन मिले रहते हैं, फिर भी इनको ऐसा अनुभव होता है कबो मिले ना। तो भगवत रसिक जी कहते हैं ये रसिकों की बातें रसिक के बिना कोई समझ ही नहीं सकता है। तो इसीलिए महापुरुषों ने अनुभव करके कहा, दो चकोर और दो चंद्रमा, दोनों एक दूसरे के लिए चंद्रमा है, दोनों एक दूसरे के लिए चकोर है। और ऐसे vrindavan वासी प्रिया प्रीतम उपासी परम प्यारे लाडले युगल को दुलार करते रहते हैं। महामहिम vrindavan की रज, महामहिम vrindavan के रसिक जनों की कृपा के बिना इन लालिलों के भाव को समझ पाला ब्रह्मादि के लिए। यन्नारदाजे सुकैरगम्यम वृंदावने वंजुल मंजु कुंजे तत्कृष्ण चेतो हरणै के विज्ञ मत्रास्त किंचित परमम रहस्यम परमम रहस्यम। ये परम रहस्य vrindavan के युगल सरकार का प्रेम भाव, प्रेम लीला इसमें वही प्रवेश करता है जो रजोपसेवी और रसिक सेवी। रे मन रसिकन संग बिन रंचन उपजय प्रेम। इसलिए भगवत रसिक रसिक की बातें रसिक बिना को समझ सके ना। आपका तो जन्म सिद्ध अधिकार है इन पर। इसी रज में प्रकट हुए रजोपसेवी और भगवत गुणानुवाद में निरंतर अपने जीवन को समर्पित करने वाले, बस लक्ष्य यही रहे, लक्ष्य यही रहे, बस सब मंगल है। लक्ष्य मान सम्मान ईश्वर नाना प्रकार की भोग सामग्री ना बने तो ये अपने आप दासता रूप में आ जाती है। जो इनका उपासक होता है तो विश्व का ऐश्वर्य, यश, कीर्ति, सम्मान उसके चरणों में अपने आप लुटता है, वो उसका लक्ष्य नहीं होता। लक्ष्य तो ये होते हैं, और जिसका लक्ष्य वो बन जाता है फिर ये नजर नहीं आते, और ये बन जाता है तो वो पीछा नहीं छोड़ता है। बस ये रास्ते रघुनाथ कर बेगिल जाले कोई, और जो जाले रघुपति कृपा तो सपने मोह न हो, फिर उसे भ्रम नहीं होता है। जी बहुत कृपा, बहुत कृपा श्री लाडले ठाकुर जी की। जी
कोई कोई एक पद महाराज जी हम सुना दें दो लाइन।
जी हाँ, सुना सुना दो, सुना दो, बहुत
तू है सखी बड़ भाग बड़ी, नंदलाल तेरे घर आवत है। तू है सखी बड़ भाग बड़ी, गोपाल तेरे घर आवत है। तू अपनो श्रृंगार करत है, तू अपनो श्रृंगार करत है, ये दर्पण हाथ
जी।
दिखावत है।
तू है सखी। सब कोई इनके गुणन बखानत, सब कोई इनके गुणन बखानत, पर ये तेरो गुण गावत हैं।
आहा। आ। <laughs> बहुत बहुत सुंदर हाँ।
कुंभन दास लाल गिरधरन के, कुंभन दास लाल गिरधर के, ये तो तेरे ही हाथ बिकावत हैं।
बहुत बहुत धन्य है।
तू है सखी।
हाँ महा महापुरुष है ना कुंभन दास जी भगवत साक्षात्कार किए बहुत सुंदर बहुत बहुत सुंदर बहुत उत्तम बहुत उत्तम।
जय। जी।
प्राण धन श्री किशोरी जी की जय हो लाडली जी की जय। बहुत बहुत हेतु की कृपा बहुत हेतु की। धन्यवाद धन्यवाद।
शेरवानी।
जय जय श्री हरिवंश जय जय श्री।